जारखंड, संथाल परगना, सुन्दर पहाड़ी प्रखंड जिलागोटा यहां के दुरगम पहाड़ी इलाकों में निवास करती है आदिम जनजाती सोरिया पहाडिया इस एक शेत्र की सबसे पुरानी जनजाती माना जाता है इस जनजाती की जनसंख्या में लगातार गिरावट आ रही है वर्ष 2001 की जनगनना की अनुसार इनकी जनसंख्या 61,121 थी जो वर्ष 2011 में घटकर 46,222 रह गई सवाल उठता है कि ये 14,899 सोरिया पहाडिया आखिर कहा गए उनका पुरा जिवन जो है जunda के ऊपर निर्भर था जनगल से सिकार करते थे जरी बुट्यां थी फल मुल थे तो उसी पर पुरा का पुरा है जीवन पाधा रहता लेकिन धीरे धीरे जैसे जैसे जनगल कम हो रहा है वैसे वैसे उनकी इस्तिती बत्तर हो रही है बाहरी हस्तक्षेप और तथाकतित विकास के बुल्डोजर ने संसाधनों को रोंदना शुरू किया परिणाम ये हुआ कि जहां 1936 में इलाके का 66 प्रतिशत हिस्सा जंगल था अब मात्र 10 प्रतिशत बचा है इलाके में पानी की जबरदस्त कमी है यही वज़ा है कि केती यहां के जीवन का आधार नहीं बन पाई पुराने जवान में ये बहुत कटनियां से अपना केती बारी करते थे उस केती बारी को जब पसल होता उस केती बारी में जनजाती की घटती आबादी का एक प्रमुख कारण पानी की समस्या है पीने के पानी और दैनिक जरूरतों के लिए समुदाए मौसमी जर्नों पर निर्पर है पीने का पानी चार-पांच किलो मिटर दूर से लाना पड़ता है समुदाए इस पानी को पी रहा है इसलिए हम इसे पीने का पानी कह रहे हैं अन्यता ये जहर के समान है भारत में डाइरिया और जल जनित रोगों से प्रतिवर्ष एक लाख चाउंतीस हजार बच्चों की मौत होती है यूँ तो एक्सिलेरेटिड रूरल वाटर सप्लाई कारिकरम के अनुसार मैदानी इलाकों में 250 व्रक्तियों पर 1.5 किलो मिटर के अंदर और पहाडी इलाकों में 100 मिटर के अंदर एक हैंड पंप या पानी का अन्य कोई स्रोत उपलब्द कराने का प्रावधान है लेकिन शायद इस इलाके में प्रावधान पहुंचना भूल जाते हैं इस इलाके में बदलाव फाउंडेशन 1990 से काम कर रहा है फाउंडेशन ने समुदाए के साथ मिलकर पानी की समस्या के निदान पर चर्चाएं की और उपलब्द संसाधनों के संयोजन और प्रबंदन की रूप रेखा तयार की गई ढलान की वजह से पानी उपर नहीं ठहरता था बलकि सर्व से चट्टानों से किसल कर नीचे चला जाता इस समस्या को दुरुस्त करने के लिए चेक डेम बनाए गए ये डेम बर्दलाव फाउंडेशन के दोरा ये केकस प्रोजेक्ट हिम लोगों कहता है जर्मन के सहयोग से बियम जेड के सहयोग से ये काम चला जा रहा है और मेंपाडिया का यहाँ पर जमीन जो है 11 एकड का जमीन यहीं परती रहता था जिसमें ये मेडबंदी का काम कराया गया है और मेडबंदी कराके ये चिपडेम बनाया गया इसका पानी को उप्यों करकिश में डबल कुरॉप लिया जाएगा यानि कि हम सबजी उत्पादन भी कराएंगे और जो अस्थाइक खेती के लिए इसमें काम दोनों काम दिया जाएगा बरसात के पानी के प्रबंधन पर मन्थन शुरू हुआ योजना को अमली जामा पहनाया गया आज समुदाए किसी विशेशग्य की तरह बरसाती पानी के प्रबंधन की वैख्या करता है बारी साथ ये चादरा में आता है चादरा से जाकर पूंगी से जाता है गड़ा में उस गड़ा में जमा होके हम लोग मचली ये जो भी साथ सबजी का पटवन करते हैं नतीजे कई बार पहल कदमियों का इंतजार करते हैं बदलाव और समुदाई की संगत ने गजब के नतीशे पेश किये जहां लोगों के पास पीने का पानी नहीं था वहां मचली पालन शुरू हो गया जहां खेती के नाम पर बरबट्टी उगती थी वहां अब सबजियां पैदा होने लगी आज लाके के आठ गाउं के सो से ज़्यादा किसान बरसाती पानी का प्रबंदन कर रहे हैं लेकिन राहत एक है तो आफ़त हजार विकास का बुल्डोजर फिर इनके दर्वाजे पर है अडानी समूग का सोला सो मेगावाट का थर्मल पावर प्लांट प्रोजेक्ट पहाड की च्छाती पर होगा किसानों की जमीनों का अधिकरन शुरू हो चुका है विकास इने उखाड कर पता नहीं कहा भेंकेगा लेकिन निस्चिंत रहें आदिवासी कारनीवल के लिए इने खोज ही लिया जाएगा ताकि महा महिम भाशन दे सकें अधिकरन पर होगा